नमस्ते बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो हमने क्लास ट्वेल्थ अकाउंट्स का चैप्टर नंबर सेवन यानी कि बिल्स ऑफ एक्सचेंज को स्टार्ट किया है, जिसमें हमारे तीन लेक्चर्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं। तो अभी तक हमने क्या क्या सीखा है, तो देखो बच्चों, जो आपका लेक्चर नंबर टू था उसमें हमने क्या सीखा था कि बिल्स ऑफ एक्सचेंज का फॉर्मेट कैसे बनाया जाता है, ठीक है, वो हमने उधर सीखा था और उसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस थे वो भी हमने सॉल्व किए थे। फिर लेक्चर नंबर थ्री में हमने क्या देखा था बच्चों, कैसे डेज का कैलकुलेशन किया जाता है, ड्यू डेट का कैलकुलेशन, ठीक है, ये भी मैंने आपको सिखाया था, बराबर। अभी इस वीडियो में हम लोग क्या देखने वाले हैं, तो यहाँ पे हम लोग जर्नल एंट्रीज सीखेंगे, क्योंकि एग्जाम में बिल्स ऑफ एक्सचेंज के जर्नल एंट्रीज भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको पूरा जर्नल एंट्रीज बताने वाली हूँ, फिर उसके बाद नेक्स्ट वीडियो से जो आपके क्वेश्चंस रहेंगे उनको हम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है बच्चों। तो चलिए फिर सब लोग तैयार है ना, अच्छे से पढ़िएगा इसको भी। तो चलो बच्चों, यहाँ पे जर्नल एंट्रीज बताने के पहले आप लोगों को ना बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेएबल के बारे में बता देती हूँ, ठीक है। इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बिल्स पेएबल, ठीक है, अब ये दोनों क्या होते हैं, तो देखो बच्चों, जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, जब भी क्रेडिट पे ट्रांजैक्शन होता है तो ड्रॉवर के द्वारा क्या बनाया जाता है बच्चों, ये बिल बनाया जाता है ना, बिल ऑफ एक्सचेंज, बराबर। तो ये जो बिल के ऊपर अमाउंट लिखा हुआ है बच्चों, बिल के ऊपर जो अमाउंट लिखा हुआ है, इसको रिसीव कौन करेगा बताइए, कौन करेगा, ड्रॉवर करेगा ना, क्योंकि ड्रॉवर क्या करता है, ड्रॉवी को सामान बेचता है, ठीक है, इसने क्रेडिट पे बेचा तो बिल ऑफ एक्सचेंज ये बनाएगा, बराबर। तो इस पे लिखा हुआ अमाउंट किसको रिसीव होगा बताइएगा, जिसने सामान बेचा है उसी को रिसीव होगा ना, यानी ड्रॉवर के लिए ये जो आपका बिल है ना बच्चों, ये क्या हो जाएगा, बिल्स रिसीवेबल्स, यानी बिल का पैसा जिसको मिलने वाला है, ठीक है, उसके लिए वो बिल क्या होगा बच्चों, बिल्स रिसीवेबल, बराबर। और फिर बिल्स पेबल क्या होगा, तो देखो इसके ऊपर जो अमाउंट लिखा हुआ है इसको पे कौन करेगा बताइए जल्दी से, कौन पे करेगा, जी हाँ ड्रॉवी पे करेगा, है ना, इसी ने तो सामान लिया है तो यही पे करेगा। यानी ये जो बिल है ना बच्चों, ये ड्रॉवी के लिए क्या हो जाएगा, बिल्स पेबल, ठीक है, समझा कि नहीं। देखो ड्रॉवर के लिए यही बिल क्या कहलाएगा बच्चों, बिल्स रिसीवेबल, और ड्रॉवी के लिए क्या कहलाएगा, बिल्स पेबल, क्योंकि ये पे करने वाला है और ये रिसीव करने वाला है, ठीक है, क्लियर, इतनी बात आपको समझ में आई। अब देखो बच्चों, जो आपकी जर्नल एंट्रीज है ना, इसके कुछ रूल्स मैं आपको बता देती हूँ। वैसे मैंने आपको बताया भी था जब भी मैं आपको एडमिशन ऑफ पार्टनर पढ़ा रही थी तो वहाँ पे मैंने बताया था, चलो एक बार फिर से देख लेते हैं। देखो बच्चों, असेट्स के बारे में आप जानते हो, एक्सपेंसेस के बारे में भी आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो देखो बच्चों, असेट्स या फिर एक्सपेंसेस जब भी क्या होते हैं ना, इंक्रीज होते हैं, इंक्रीज यानी क्या होता है बच्चों, बढ़ना, ठीक है। तो जब भी ये इंक्रीज होते हैं तो फिर क्या करने का, इसको डेबिट करने का, समझ में आ रहा है। जब असेट्स बढ़ेगा तो उसको डेबिट करना या फिर एक्सपेंसेस बढ़ेगा तो उसको डेबिट करना, ठीक है। अब इसके अपोजिट अगर ये डिक्रीज हुए तो क्या करोगे, इसी का अपोजिट कर दो, जब बढ़ रहे थे तो डेबिट और जब कम होंगे तो क्रेडिट कर देना, सिंपल सी तो बात है, ठीक है।
तो ये असेट्स एंड एक्सपेंसेस देख लिया। अब उसके बाद यहाँ पे कुछ और चीज़ें देख लीजिए। तो यहाँ पे मैं बात करूँगी रेवेन्यू, फिर दूसरा आपका होता है लाइबिलिटीज़, और तीसरा आपका होता है बच्चों रेवेन्यू हो गया लाइबिलिटीज़ एंड कैपिटल, ठीक है। अब ये तीनों में से कुछ भी इंक्रीज होगा तो फिर पता है क्या करने का, इसी का उल्टा होता है, क्रेडिट कर देने का। और जब डिक्रीज होगा तो क्या करने का बच्चों, जी हाँ डेबिट करने का, ठीक है। मतलब ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। देखो इसमें क्या था, असेट्स और एक्सपेंसेस इंक्रीज हुए तो डेबिट करो, डिक्रीज हुए तो क्रेडिट करो। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, अगर ये इंक्रीज होते हैं यानी बढ़ते हैं तो फिर उसको डेबिट करना है, और जब कम होते हैं तो क्या बोला मैंने, डेबिट बोला ना, नहीं क्रेडिट करना है, ठीक है। देखो इधर क्रेडिट लिखा हुआ है, जब ये इंक्रीज होते हैं तो क्रेडिट करना है, जब डिक्रीज होते हैं तो डेबिट करना है, ठीक है। तो उस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा। और फिर चलिए अभी हम लोग एंट्री सीखते हैं, ठीक है। उसको आप लोग याद कर लेना बच्चों, क्योंकि इसकी मदद से आप लोग क्या कर सकते हो, कोई भी Journal entries पास कर सकते हो, ठीक है, इसीलिए उसको याद करना। अब देखो बच्चों यहाँ पे होगा क्या, जैसे कि हम लोग फर्स्ट मतलब सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे बताइए, क्रेडिट पे गुड्स को परचेस करेंगे, है ना। जब क्रेडिट पे गुड्स को परचेस करते हैं तभी तो यहाँ पे बिल्स ऑफ एक्सचेंज का कंसेप्ट आता है, है ना। मैंने आपको बताया था जब भी कैश में लोगे तो यहाँ पे बिल्स ऑफ एक्सचेंज नहीं आए, आएगा, ओके। तो देखो क्या किया हमने सबसे पहले, when goods sold on credit, यानी कि जो ड्रॉवर है ना बच्चों, इन्होंने क्या किया, ड्रॉवी को गुड्स सोल्ड किया, कैसे, क्रेडिट पे, ठीक है। तो अब देखो बच्चों यहाँ पे जब भी हम लोग क्या करते हैं, गुड्स को सोल्ड करते हैं, बराबर। अभी देखो ड्रॉवर के बुक में एंट्री क्या आएगी, आप ऐसा सोचिए कि आप क्या है, ड्रॉवर है, ठीक है। आप कौन, आप कौन, ड्रॉवर, बराबर। तो आपने क्या किया, गुड्स बेचा सामने वाले पर्सन को, तो आपके बुक में उसकी एंट्री क्या आनी चाहिए। तो देखो बच्चों और सुनो, आपने ना क्रेडिट पे बेचा है, किस पे बेचा है, उधारी पे बेचा है, ठीक है। तो जो सामने वाला पर्सन है ना, वो आपके लिए क्या हो जाएगा बच्चों, डेटर हो जाएगा। डेटर और, और क्रेडिटर, इसका मतलब आपको पता है ना, डेटर यानी क्या, जिससे हमको पैसा मिलने वाला है, ठीक है। और क्रेडिटर मतलब क्या होता है, जिससे हमको पैसा देना है, ओके। तो मैंने क्या किया, सामने वाले को सामान बेचा, लेकिन कैसे बेचा है, तो वो उधारी पे, यानी उसके पास से मुझे पैसा मिलने वाला है, बराबर। तो वो मेरे लिए क्या हो जाएगा, डेटर। अब डेटर किसमें आता है, असेट्स में आता है। तो जब हम क्या कर रहे हैं बच्चों, आ, मतलब सामान बेच रहे हैं, तो वहां पे जो हमारा असेट्स है वो इंक्रीज हो रहा है या फिर डिक्रीज हो रहा है, सोच करके बताइएगा। सामने वाला मेरे लिए क्या है बच्चों, डेटर है, है ना। डेटर क्या होता है, असेट होता है। तो जब भी हम गुड्स को बेचेंगे तो जो हमारा असेट्स है ना बच्चों, वो क्या होगा, इंक्रीज होगा, ठीक है। यानी जो सामने वाला पर्सन है, यानी कि ड्रॉवी, क्योंकि ड्रॉवर किसको गुड्स बेच रहा है, ड्रॉवी को बेच रहा है ना, तो वो इनके लिए क्या हो जाएगा बच्चों, मतलब ड्रॉवर के लिए क्या हो जाएगा, डेटर, ठीक है, जो कि इंक्रीज हो रहा है। तो जब भी असेट्स इंक्रीज होता है तो उसको क्या करना होता है बच्चों, डेबिट करना होता है। यानी हम क्या करेंगे, ये जो ड्रॉवी है ना, इसको हम लोग डेबिट कर देंगे। चलिए फिर लिखते हैं इधर, ड्रॉवी अकाउंट डेबिट, ठीक है। और यहाँ पे क्रेडिट क्या होगा बच्चों, तो हम क्या कर रहे हैं, सामान बेच रहे हैं ना, सेल्स कर रहे हैं, तो सेल्स क्या होता है बच्चों, सेल्स हमारे लिए इनकम होता है, सेल्स इज एन इनकम, ठीक है, सेल्स इज एन इनकम। तो इनकम किसमें आएगा बच्चों बताइएगा, यहाँ पे डिवाइड करो, बताओ किसमें आएगा, असेट्स होता है इनकम, ना ना, एक्सपेंस होता है, नहीं, रेवेन्यू होता है, यस एवरीवन रेवेन्यू होता है, ठीक है। इनकम हमारा क्या होता है, रेवेन्यू होता है। तो देखो बच्चों, जब हम लोग क्या कर रहे हैं, मतलब सामान बेच रहे हैं, तो वहाँ पे जो हमारा सेल्स है ना बच्चों, सेल्स क्या है, एक इनकम है, बराबर। तो हमारा इनकम बढ़ेगा ना, अगर आप सामान बेचोगे तो आपका जो इनकम है वो इंक्रीज होगा। तो मैंने आपको क्या बताया था, जब भी रेवेन्यू इंक्रीज होता है तो उसको क्या करने का, क्रेडिट करने का, यानी हम लोग क्या करेंगे बच्चों, जो हमारा सेल्स है ना उसको हम लोग क्रेडिट कर देंगे। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, देखो drawee's account debit to sales account, sales account, बस यहाँ पे ये एंट्री कंप्लीट हो गई, इतना ही था, ठीक है। अब चलो बच्चों हम ये समझते हैं कि ड्रॉवी के बुक में क्या एंट्री आएगी। अब आप ऐसे समझो कि आप क्या हो, ड्रॉवी हो, ठीक है। आपने क्या किया बच्चों, गुड्स परचेस किया, ठीक है। तो देखो सबसे पहला तो जब आप गुड्स को परचेस करोगे तो बताओ ये आपका इनकम है या फिर एक्सपेंस है। परचेस क्या होता है बच्चों, एक्सपेंस होता है ना, खर्चा होता है ना। तो जब भी एक्सपेंस इंक्रीज होता है तो क्या करना होता है, डेबिट करना होता है। यानी कि परचेस को हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे बच्चों, डेबिट कर देंगे। क्यों डेबिट करना है, क्योंकि परचेस इज एन एक्सपेंस, वो हमारा एक्सपेंस है और एक्सपेंसेस इंक्रीज हुआ तो फिर उसको डेबिट करने का। तो देखो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे बच्चों, purchase account debit to purchase account debit, ठीक है। अब देखो बच्चों यहाँ पे क्रेडिट किसको करेंगे, तो जो सामने वाला पर्सन है, मैं क्या हूँ, मैं ड्रॉवी हूँ, ठीक है। मैंने क्या किया, सामने वाले यानी कि ड्रॉवर से सामान खरीदा उधारी पे, ठीक है। तो अभी जो सामने वाला है उसे मुझे क्या करना पड़ेगा, पैसा देना पड़ेगा, यानी वो मेरे लिए क्या है बच्चों, क्रेडिटर। और क्रेडिटर क्या होता है बच्चों, बताना जल्दी से, लाइबिलिटी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेरा क्रेडिटर है वो बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, यानी कि मेरी लाइबिलिटी बढ़ रही है कि कम हो रही है। यस एवरीवन बढ़ रही है ना, क्योंकि मुझे उसे पैसा देना पड़ेगा। क्रेडिटर क्या होता है, लाइबिलिटी होता है, बराबर। तो जब ये इंक्रीज हुआ तो क्या करने का, क्रेडिट करने का। तो हम क्या करेंगे, ये जो सामने वाला पर्सन है ना, ठीक है, उसको हम लोग क्रेडिट कर देंगे। तो सामने वाला कौन है बच्चों, ड्रॉवर है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, टू ड्रॉवर्स अकाउंट, बस इतना हिस्सा ही है, ठीक है। रुको, वैसे आपको एंट्रीज धीरे धीरे याद हो जाएँगे, चिंता मत करो, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस अभी हमको आगे सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो एंट्रीज करते करते आपको याद हो जाएगा, ओके। क्लियर हुआ आपको ड्रॉवर के अकाउंट में कैसे एंट्री करने का, ड्रॉवी के अकाउंट में कैसे करने का, सिंपल है ना। चलो अभी बच्चों यहाँ पे आगे चलते हैं। अब देखो जब हम लोग क्या करते हैं बच्चों, क्रेडिट पे गुड्स को सोल्ड करते हैं तो वहां पे क्या करना होता है, जी हाँ, बिल ऑफ एक्सचेंज प्रिपेयर करना पड़ता है, यानी कि बिल बनाना पड़ता है, ठीक है। तो जब भी हम क्या करेंगे, बिल को बनाएंगे, व्हेन बिल इज ड्रॉन, तो फिर ड्रॉवर के बुक में एंट्री क्या आएगी और ड्रॉवी के बुक में एंट्री क्या आएगी, चलिए इसे हम लोग समझते हैं। तो देखो बच्चों क्या किया जाएगा, ड्रॉवर के द्वारा ये बिल को बनाया जाएगा, ठीक है। तो ये जो बिल है ना बच्चों, ये ड्रॉवर के लिए क्या होगा, मैंने अब भी बताया था ना स्टार्टिंग में, बोलो क्या होगा, बिल्स रिसीवेबल। और ड्रॉवी के लिए क्या हो जाएगा बच्चों, बिल्स पेएबल, ठीक है। तो बिल्स रिसीवेबल क्या होता है बच्चों, असेट होता है ना, बिल्स रिसीवेबल क्या होता है, असेट होता है। तो अभी आप ड्रॉवर के नजरिए से सोचिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका असेट है यानी कि बिल्स रिसीवेबल, वो बढ़ रहा है ना, तो हम क्या करेंगे, बिल्स रिसीवेबल को यहाँ पे डेबिट कर देंगे और क्रेडिट किसको करेंगे, तो ये जो है ना ये ड्रॉवी, इसको हम लोग क्या कर देंगे बच्चों, क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। देखो बच्चों एक बात आप ध्यान में रखना कि ये जो आपका ड्रॉवर है ना, इसके बुक में नाम किसका आएगा, तो ड्रॉवी का आएगा, ठीक है। और इसके बुक में नाम किसका आएगा, ड्रॉवर का आएगा, बराबर। चलिए लिखते हैं। और यहाँ पे देखो ये दूसरी वाली एंट्री के लिए, मतलब दूसरे वाले ट्रांजेक्शन के लिए, यहाँ पे हम लिखेंगे bills receivable account debit, bills receivables account debit to drawee's account, ठीक है। और इसके बुक में एंट्री क्या आएगी, तो देखो बच्चों ये जो आपका ड्रॉवी है इसके लिए ये बिल क्या हो जाएगा, बिल्स पेबल। बिल्स पेबल क्या होता है बच्चों, लाइबिलिटी होता है, हम जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका लाइबिलिटी है वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है ना, बढ़ रहा है ना। ड्रॉवी के लिए ये जो लाइबिलिटी है वो क्या हो रहा है बच्चों, इंक्रीज हो रहा है, यानी बिल्स पेबल को हम लोग क्या करेंगे बच्चों, क्रेडिट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा ये जो आपका बिल्स पेबल है ना, इसको हम लोग क्रेडिट कर देंगे टू बिल्स पेबल। तो फिर डेबिट किसको करोगे, बोलो बोलो जल्दी से, जी हाँ ड्रॉवर को डेबिट कर देना। यहाँ पे हम लिखेंगे drawer account debit, drawers account debit to bills payable account. समझा आपको कैसे किया हमने। अब चलो बच्चों देखो हमने तो ये बना लिया, ये जो बिल है बच्चों ये बना लिया, और बिल हमने साइन करने के लिए दे दिया किसको, ड्रॉवी को। ड्रॉवी ने हमको साइन करके बिल दे दिया और हमने उसको ले लिया, ठीक है। अब देखो बच्चों क्या क्या हो सकता है, जो आपका ड्रॉवर है ना वो क्या कर सकता है, पहला केस तो ये हो सकता है कि वो बिल को अपने पास ही रखे, ठीक है, या फिर दूसरा ये भी हो सकता है कि वो क्या कर दे बच्चों, बिल को डिस्काउंटिंग के लिए दे दे, यानी बैंक में ले जा करके दे दे। क्यों देना है, क्योंकि बिल डिस्काउंटिंग का मतलब आपको पता है ना, हम क्या करते हैं, जैसे कि जो आपका ड्रॉवर है ना बच्चों, समझो कि बिल के ऊपर टाइम लिखा हुआ है तीन महीना, यानी तीन महीने बाद आपको पैसा मिलेगा, लेकिन अगर इसको अर्जेंट पैसों की रिक्वायरमेंट है दो महीने के बाद ही, तो वो क्या करेगा, वो इसके पास तो ज-, मतलब इसके पास तो जा नहीं सकता है, क्योंकि इसने पहले ही बोला मैं तो तीन महीने के बाद ही पैसा दूंगा, ठीक है।
तो अब ये क्या करेगा, अपने बैंक के पास जाता है और बैंक को क्या बोलता है कि ये देखो मेरे पास ये बिल है, ठीक है, तो आप एक काम करो इसको रख लो और मुझे क्या कर दो, पैसा दे दो, ठीक है। और जब, जब इसका मैच्योरिटी डेट आ जाएगा तो आप जा करके उधर से पैसा ले लेना, ठीक है। तो बैंक क्या करता है, कुछ अमाउंट यहाँ पे डिडक्ट करके इनको जो पैसा है वो तुरंत के तुरंत दे देता है, ठीक है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, बिल डिस्काउंटिंग बोलते हैं, ठीक है। तो पहला कंडीशन मैंने क्या बताया, ड्रॉवर जो है वो अपने पास ही बिल को रख सकता है, या फिर वो बैंक में डिस्काउंटिंग के लिए दे सकता है, या फिर क्या होता है बच्चों, व्हेन बिल इज एंडोर्स्ड। अब ये एंडोर्स का मतलब क्या होता है, रुको बच्चों एक काम करते हैं, पहले एक एक करके हम लोग एंट्री भी समझते जाते हैं, फिर मैं आपको एक एक चीज़ बताते जाऊंगी, ठीक है। पहले एंट्री भी साथ साथ में करते जाते हैं। तो देखो बच्चों, जब ना ये जो ड्रॉवर है अगर वो बिल को अपने पास रखता है, क्या लिखा है यहाँ पे देखो, when bill is retain with drawer, यानी जो ड्रॉवर है ना अगर वो बिल को अपने पास रखता है तो उसकी कुछ भी एंट्री नहीं आती है, मतलब यहाँ पे नो एंट्री, कुछ ना आने वाला, क्योंकि उसने बिल को तो अपने पास ही रखा ना। अब अपने पास रखा तो उसकी क्या एंट्री करोगे, कुछ नहीं करना, ठीक है। और इनके बुक में कुछ आएगा ना, ना यहाँ पे भी कुछ नहीं आएगा, यहाँ पे लिख दीजिए नो एंट्री, है ना। यहाँ पे सब कुछ, सारे गेट बंद हो चुके हैं, इधर अंदर अंदर मत घुसना, है ना, नो एंट्री का बोर्ड लग चुका है। आगे देखिएगा बच्चों, वो जो आपका बिल है उसके साथ और क्या-क्या हो सकता है। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि when bill is discounted with the bank, यानी कि जब हमने क्या किया, वो जो बिल है ना बच्चों उसको डिस्काउंटिंग करवाया। जैसे कि ड्रॉवर क्या करता है, बोलना ज़रा, जी हाँ, वो बैंक के पास जाता है, किसके पास, बैंक के पास, ठीक है। तो बैंक क्या करती है, इनके द्वारा जो बिल दिया जा रहा है उसको बैंक ने एक्सेप्ट कर लिया और इसके बदले में बैंक इनको क्या देती है बच्चों, जी हाँ, पैसे देती है, कैश देती है, ठीक है। लेकिन बच्चों इसके ऊपर जो अमाउंट लिखा हुआ है क्या वो पूरा अमाउंट इनको मिल जाएगा? जी नहीं, पूरा नहीं मिलेगा, ठीक है। बैंक क्या करती है, कुछ अपने चार्जेस भी काटती है। जैसे कि वो जो बिल है ना उसके ऊपर सपोज करो कि सौ रुपये लिखा हुआ है, तो बैंक ने क्या किया, खाली बस इनको नाइन्टी एट रुपीज़ ही दिए और दो रुपये बैंक ने अपना चार्ज काट लिया, ठीक है। तो इस प्रकार से होता है। तो अभी इस कंडीशन में इधर पे एंट्री क्या आएगा, तो देखो बैंक क्या करती है, इनको पैसे देती है। आप ऐसे समझिए कि आप ड्रॉवर हैं, ठीक है, तो आपके पास पैसे आ रहे हैं, पैसा आपका क्या होता है बच्चों, असेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका ये जो कैश वाला असेट है वो बढ़ेगा कि घटेगा, जल्दी से बोलो क्या होगा, बढ़ेगा। तो जब भी असेट्स इंक्रीज होता है तो क्या करने का, देखो इधर लिखा हुआ है डेबिट करने का, यानी जो हमारा कैश अकाउंट है ना बच्चों, इसको हम लोग क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे। तो यहाँ पे चलिए लिखते हैं, क्या लिखेंगे, cash bank account debit. Okay, bank भी आप लोग लिख दीजिएगा, कभी-कभी बैंक भी हमको लिखना पड़ सकता है, तो इसीलिए दोनों भी लिखिए, ठीक है। चलिए ये तो समझ में आ गया। अब उसके बाद देखो बैंक क्या करती है, अपने कुछ चार्जेस भी काटती है। जैसे यहाँ पे बैंक ने दो रुपये काट लिया, ठीक है। तो ये आपका इनकम है या फिर एक्सपेंस है, मुझे बताइएगा। अगर आप तीन महीने के बाद पैसा लेते तो आपको पूरा सौ के सौ रुपये मिलते, लेकिन आपने क्या किया बच्चों, आपने आ, मतलब आपको पैसों की अर्जेंटली ज़रूरत थी तो आपने क्या किया, पहले ही आ, ये बैंक के पास चले गए बिल डिस्काउंटिंग के लिए, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये जो दो रुपये है बच्चों, जो आपका दो रुपये काटा जा रहा है, ये एक्सपेंस है या फिर इनकम है, सोच करके बताइए। ये हमारा खर्चा है ना, एक तरीके से नुकसान हो रहा है ना, तो जब भी नुकसान होता है तो किसमें आता है, वो एक्सपेंस में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एक्सपेंस जो है वो बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, बोलना जरा जल्दी से। जी हाँ बढ़ रहा है। तो जब भी एक्सपेंस बढ़ता है तो क्या करने का, डेबिट करने का, यानी ये जो दो रुपये का, दो रुपये बैंक ने अपने चार्ज काटे हैं उसको हम लोग क्या करेंगे बच्चों, ये डेबिट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देख लो, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, डिस्काउंट अकाउंट डेबिट, ठीक है। ये जो दो रुपये काटे ना उसे हमें डेबिट करना पड़ेगा, यानी डिस्काउंट अकाउंट को हम लोग डेबिट कर देंगे, बराबर। और फिर यहाँ पे क्रेडिट किसको किया जाएगा, तो जो आपका बिल्स रिसीवेबल है ना बच्चों, देखो जैसे कि ड्रॉवर बिल लेके जा रहे हैं ना, तो ये जो बिल्स रिसीवेबल है वो किसके पास गया, बैंक के पास अब चला गया है ना। बिल्स रिसीवेबल क्या होता है, हमारा असेट होता है, तो हमारे पास से वो चला गया बैंक के पास, यानी ये जो बिल्स रिसीवेबल नाम का असेट जो हमारे पास था वो तो हमने दे दिया, तो जो हमारा असेट से वो बढ़ रहा है कि घट रहा है, जल्दी से बताइए। जो आपका बिल्स रिसीवेबल नाम का असेट है वो बढ़ेगा कि घटेगा? अरे कम होगा ना, क्योंकि आपने दे दिया बैंक को, ठीक है, तो कम होगा। तो जब भी असेट्स कम होता है तो क्या करने का, क्रेडिट करने का। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो आपका बिल्स रिसीवेबल है ना बच्चों, इसको हम लोग क्रेडिट कर देंगे, बस सिंपल सी तो बात है, लिख लीजिए इसको, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट, ठीक है। समझ में आएगी नहीं, समझा ना। अब देखो बच्चों, ड्रॉवे के बुक में इसके लिए कुछ एंट्री आएगी क्या? नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि इसको इससे क्या फ़र्क है ना, आप चाहे अपना बिल किसी को भी दे दो, ठीक है, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है। मेरा काम क्या है, जब भी बिल का पीरियड जो है वो समाप्त होगा और कोई भी अगर मेरे पास बिल लेकर के आए, चाहे वो बैंक आए चाहे कोई भी आए, ठीक है, मैं क्या कर दूंगा, उसको पैसा दे दूंगा, बस इनका तो यही काम है, ठीक है। तो आप अपने बिल को अपने पास रखो या फिर किसी को दो, इससे इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, यानी यहाँ पे इनके बुक में कोई भी एंट्री नहीं आएगी इस केस में, ठीक है। यहाँ पे आप लोग फिर से लिख दीजिएगा नो एंट्री, ठीक है, समझा। चलो अभी आगे बढ़ते हैं बच्चों। देखो तीसरा केस क्या हो सकता है कि व्हेन बिल इज एंडोर्स्ड. अब एंडोर्स्ड का मतलब क्या होता है, इसे भी आप लोग को समझना चाहिए। एंडोर्स यानी क्या होता है ना बच्चों, ट्रांसफर करना, ठीक है। आप ट्रांसफर कैसे करेंगे, तो ट्रांसफर मतलब जैसे एक एग्जांपल लेते हैं कि आप, आप ड्रॉवर हो, यानी समझ लो मैं ड्रॉवर हूँ, ठीक है, और मेरा ना उधारी, मतलब उधारी किसी का बाकी है जिसको मैंने पैसा अभी तक दिया नहीं है। अब वो सामने वाला मेरे पास आ गया पैसा मांगने के लिए, तो मेरे पास पैसा नहीं है तो मैं उसको पैसा कहाँ से दूँ। अब वो जिद पे अड़ा है कि नहीं मुझे तो पैसा चाहिए चाहिए, ठीक है। तो मैंने क्या सोचा कि मेरे पास जो बिल पड़ा हुआ है क्यों ना क्यों ना मैं इसको वही दे दूँ, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, वो जो सामने वाला पर्सन था जो जो मेरा क्रेडिटर है, ठीक है, उसको मैंने क्या बोला कि मेरे पास ये बिल है, मेरे पास पैसे तो नहीं है लेकिन ये बिल है, जिसे आप ले लीजिए, जब, जब इसका मैच्योरिटी डेट आएगा तो आप जा करके पैसे ले लेना, ठीक है। तो मैंने क्या किया बच्चों, जो मेरा बिल्स रिसीवेबल था वो मैंने ट्रांसफ़र कर दिया, एंडोर्स कर दिया, ठीक है। तो बस यही होता है आपका endorsed, when bill is endorsed, यानी जब हम क्या करते हैं बच्चों, बिल को ट्रांसफ़र कर देते हैं, किसी और को दे देते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो उसको हम लोग ये बोलते हैं व्हेन बिल इज एंडोर्स्ड, ठीक है। चाहिए तो उधर, अ, पेंसिल से लिख करके लग-, रख लेना, ट्रांसफ़र ऐसे करके लिख करके रख लेना ताकि आपको बाद में समझ में आए, ओके। तो अभी इस कंडीशन में इनके बुक में एंट्री क्या आएगी, तो समझिएगा बच्चों, अ, रुको। अब जो सामने वाला है ना, जैसे कि मैं क्या हूँ बच्चों, मैं तो ड्रॉवर हूँ, आप जानते हो, ठीक है। ये सामने वाला मेरे लिए क्या कहलाएगा पता है, एंडोर्सी होगा। क्या होगा, एंडोर्सी। और मैं क्या होंगी, देखो जो बिल को ट्रांसफर करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, एंडोर्सर। क्या बोलते हैं, एंडोर्सर। और जो बिल को ले रहा है, ठीक है, जो बिल को ले, ले रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, एंडोर्सी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेरा बिल है उसको मैं किसे दे रही हूँ, ये सामने वाले पर्सन को, यानी एंडोर्सी को दे रही हूँ, ठीक है। तो इसके अकाउंट को हम लोग क्या करेंगे बच्चों, डेबिट करेंगे। मैं आपको इसके पीछे का कारण भी बता देती हूँ कि इनके अकाउंट को हम लोग डेबिट क्यों करेंगे। तो देखो बच्चों, ये जो हमारा एंडोर्सी है, ठीक है, ये हमारा क्या है बच्चों, क्रेडिटर है। क्रेडिटर यानी क्या, एक तरीके से लाइबिलिटी, ठीक है। तो मैं क्या कर रही हूँ, बिल्स रिसीवेबल उसको दे रही हूँ, जो मेरा बिल है बच्चों वो उसको दे रही हूँ, ठीक है। तो जो मेरा डेट है वो कम होगा ना, यानी कि जो मेरी लाइबिलिटीज है वो क्या हो जाएगी बच्चों, डिक्रीज होगी ना, समझ में आ रहा है। और जब भी लाइबिलिटी डिक्रीज होती है तो उसको क्या करने का बच्चों, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, जब भी लाइबिलिटी डिक्रीज होती है तो क्या करने का, डेबिट करने का, यानी कि हम इसके अकाउंट को क्या कर देंगे बच्चों, डेबिट कर देंगे, ठीक है। और क्रेडिट किसको किया जाएगा, तो बिल्स रिसीवेबल को क्रेडिट किया जाएगा, क्योंकि जो मेरा बिल्स रिसीवेबल नाम का असेट है वो तो चला गया है इसके पास, है ना, वेरी सिंपल। तो चलिए यहाँ पे हम लोग लिखते हैं कि एंडोर्सी अकाउंट डेबिट टू क्या लिखोगे, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट। समझ में आया आपको? अब मुझे एक बात बताइएगा, ड्रॉवी को इससे कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा, मतलब इसके बुक में कुछ भी एंट्री नहीं आने वाली। यहाँ पे फिर से लिखिएगा आप लोग नो एंट्री, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता ना। बैंक आप चाहे अपना बिल्स रिसीवेबल किसी को भी दे दो, किधर भी ट्रांसफर करो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। लिख दो यहाँ पे नो एंट्री, ठीक है, समझा आपको। अब देखो बच्चों, चौथा केस क्या हो सकता है कि when bill is sent to bank for collection. अब ये क्या है बच्चों, तो बैंक फॉर कलेक्शन का मतलब क्या होता है ना, देखो बैंक में डिस्काउंटिंग करवाना ये अलग बात होती है और बैंक फॉर कलेक्शन के लिए देना ये अलग बात होती है। तो बैंक फॉर कलेक्शन का मतलब क्या होता है, जैसे कि आ, आप क्या हो बच्चों, ड्रॉवर हो, ठीक है। आपके पास बहुत सारे बिल है और आपके पास टाइम नहीं है बिल को मतलब हर जगह आप लेकर के जाओ फिर एक एक से पैसा इकट्ठा करो, ठीक है। तो आपके पास इतना टाइम नहीं है, तो आपने क्या किया, आपने सीधे सीधे जो भी आपके बिल थे आपने ना ये बैंक को दे दिए, ठीक है। आपने बैंक को दे दिया और बोला कि ये जो अमाउंट है उसे आप क्या करो, कलेक्ट करो, ठीक है। तो बैंक क्या करती है, आपके लिए पैसों को कलेक्ट करती है और फिर वो आपको देती है। समझ में आया? तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, बैंक फॉर कलेक्शन, ओके। तो जब भी हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा बिल है ना बच्चों, बिल्स रिसीवेबल, जब भी हम इसको ये कलेक्शन के लिए देते हैं तो उसकी एंट्री क्या होती है, बहुत ही सिंपल है बच्चों। ये जो आपका बिल है ये आप किसको दे रहे हो, बैंक फॉर कलेक्शन के लिए दे रहे हो ना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो बैंक फॉर कलेक्शन अकाउंट को डेबिट कर देंगे। यहाँ पे लिखिएगा bank for collection account debit to, देखो जो आपका बिल्स रिसीवेबल नाम का असेट है वो तो आपके पास से जा रहा है ना, और जब भी असेट्स कम होता है तो क्रेडिट करने का, यहाँ पे लिखेंगे टू बिल्स रिसीवेबल अकाउंट। इसको कुछ असर पड़ेगा क्या? नहीं, इसका तो बस एक ही काम है, मैच्योरिटी डेट पे पैसा देना, ठीक है। बाकी आप अपने बिल के साथ कुछ भी करो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। समझ में आया कि नहीं आप लोगों को, समझा अच्छे से? तो यहाँ पे हमने कितनी एंट्रीज देखी बच्चों, छः। आई होप कि आप लोग को समझा रहेगा। चलो एक बार आपको रिवीजन करवा देती हूँ फटाफट से। अभी और भी है, हाँ, ये मत सोचना कि बस इतना ही है, अभी और भी, अभी तो हमको डिसऑनर का, ऑनर का, ये सारे एंट्रीज अभी देखने हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे सब देखेंगे। पहले मैं आपको ये थोड़ा रिवीजन करवा देती हूँ। देखो बच्चों, ये पहली बात आप लोग याद रखिएगा, असेट्स एंड एक्सपेंसेस जब भी ये क्या होते हैं बच्चों, इंक्रीज होते हैं तो डेबिट करने का, जब भी डिक्रीज होते हैं तो क्रेडिट करने का, ठीक है। और रेवेन्यू लाइबिलिटीज कैपिटल, जब भी इंक्रीज होते हैं तो क्रेडिट करना, जब भी डिक्रीज होते हैं तो डेबिट करना, ठीक है। और अभी यहाँ पे समझ लीजिएगा बच्चों, तो देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, गुड्स को सोल्ड करेंगे क्रेडिट पे। तो जब भी गुड्स को क्रेडिट पे सोल्ड करोगे तो ड्रॉवर के बुक में एंट्री क्या आएगी, ड्रॉवीज अकाउंट डेबिट टू क्या आएगा, सेल्स अकाउंट, ठीक है। और ड्रॉवी के बुक में क्या आ जाएगा, purchase account debit to drawers account, ठीक है। इसके पीछे का रीजन भी मैंने आपको समझा दिया, तो इसको देख करके आप समझ सकते हो, ओके। चलो फिर यहाँ पे दूसरा क्या होगा बच्चों, जब भी हम लोग क्या करेंगे, बिल बनाएंगे, तो जब भी बिल बनाएंगे तो ड्रॉवर के बुक में एंट्री क्या आएगी, bills receivable account debit to drawees account, और इनके बुक में क्या आएगा, drawers account debit to bills payable account, ठीक है। और जब भी क्या करेगा, जो ड्रॉवर है अगर वो बिल को अपने पास ही रखता है, किसी को नहीं देता, ठीक है, तो दोनों के बुक में कुछ भी एंट्री नहीं आने वाली, ठीक है ना, इतना समझा। अब देखो बच्चों बिल के साथ और क्या क्या हो सकता है, पहला तो ये हो सकता है, दूसरा क्या हो सकता है, हम लोग बिल जो है वो बैंक को डिस्काउंटिंग के लिए भी दे सकते हैं। तो जब भी डिस्काउंटिंग के लिए देते हो आप बिल को, तो ड्रॉवर के बुक में एंट्री क्या आती है बच्चों, देखो पहला एंट्री क्या आता है? Cash bank account debit, discount account debit to bills receivable account, ठीक है। इसके पीछे का भी रीजन बताया था मैंने कि ये डेबिट क्यों हुआ, ये क्रेडिट क्यों हुआ, ठीक है। और इसको इससे कुछ भी असर नहीं पड़ने वाला, कुछ भी इसको इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो यहाँ पे क्या लिखोगे? नो एंट्री, ठीक है। और देखिए बच्चों, अभी आपके बिल के साथ और क्या हो सकता है, तो when bill is endorse, यानी कि जब हम क्या करते हैं, बिल को ट्रांसफर करते हैं, तो इस टाइम पे ड्रॉवर के बुक में एंट्री क्या आती है, तो देखो endorsee account debit to bills receivable account, है ना। एंडोर्सी अकाउंट को डेबिट क्यों किया, मैंने आपको बताया था, क्योंकि हमारी लाइबिलिटी यहाँ पे क्या हो रही है बच्चों, डिक्रीज हो रही है। लाइबिलिटी जब भी डिक्रीज होती है तो उसको डेबिट करना होता है, ठीक है। समझा आपको, इतनी बात समझ में आई। और फिर उसके बाद यहाँ पे देखिएगा लास्ट में क्या हो सकता है बिल के साथ, when bill is sent to bank for collection, जब भी बैंक फॉर कलेक्शन के लिए दे दिया तो किसको दे रहे हो, बैंक फॉर कलेक्शन के लिए ना, तो यहाँ पे क्या लिखोगे, bank for collection account debit to bills receivable account, ठीक है। और इसको यहाँ पे कुछ भी फर्क नहीं पड़ने वाला, ओके। समझ में आया कि नहीं आप लोगों को, समझाना अच्छे से। चलिए इसको लिख लीजिए। चलिए बच्चों, अभी मैं आपको कुछ और बातें बताती हूँ। तो ऑनर्ड ऑफ बिल और डिसऑनर्ड ऑफ बिल का मतलब क्या होता है, तो ऑनर्ड ऑफ बिल का मतलब क्या है, जब भी ड्यू डेट पे आपको पेमेंट मिल जाए, ठीक है, तो वहां पे आप क्या बोलोगे बच्चों, ऑनर्ड ऑफ बिल। और जब भी आपको ड्यू डेट पे पेमेंट नहीं मिलेगा तो फिर आप क्या बोलोगे बच्चों, डिसऑनर्ड ऑफ बिल। देखो मैं आपको लिख करके बताती हूँ ऐसे, ऑनर्ड ऑफ बिल, ठीक है। ये आप कब बोलोगे, जब भी ड्यू डेट पे आपको पेमेंट मिल जाएगा, ओके। और डिसऑनर का मतलब क्या होता है, जब भी आपको ड्यू डेट पे पेमेंट नहीं मिलेगा, ठीक है, तब आप क्या बोलोगे बच्चों, डिसऑनर्ड ऑफ बिल, ठीक है। तो जब भी आपका बिल क्या होता है, ऑनर्ड हो जाता है, यानी कि ड्यू डेट पे अगर आपको पेमेंट मिल जाता है, तो ऐसे कंडीशन में आपको कैसे एंट्रीज करनी चाहिए वो हम लोग सीख लेते हैं, ठीक है। पहले हम ये वाला सीखेंगे, उसके बाद मैं आपको ये वाला बताऊंगी, ठीक है बच्चों। तो चलिए देख लीजिए, पहले मैंने यहाँ पे लिख दिया है ऑनर्ड ऑफ बिल, ठीक है। जब ये बिल ऑनर्ड होगा तब क्या करने का, तो देखो बच्चों, अगर आपका रिटेन बिल ऑनर्ड होता है, रिटेन बिल मतलब क्या होता है बताइए जल्दी से, पीछे बताया था ना, रिटेन बिल यानी क्या, ड्रॉवर ने बिल को अपने पास ही रखा, किसी को भी नहीं दिया, अपने पास ही रखा, ठीक है। तो अपने पास रखा हुआ बिल ड्रॉवर लेकर के गया, मतलब जो मैच्योरिटी डेट है वो आ गया, तो इसके पास गया और इसने पेमेंट कर दिया, यानी कि जो आपका बिल है ना वो क्या हो गया बच्चों, ऑनर्ड हो गया, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में ड्रॉवर के बुक में एंट्री क्या आएगी, तो आप जरा सोचिएगा। जब हम क्या करेंगे, मतलब इसके पास लेकर के जाएंगे, आप सोचोगे आप ड्रॉवर हो, ठीक है, आप ड्रॉवी के पास बिल लेकर के गए तो ड्रॉवी ने क्या किया, आपको पेमेंट दे दिया, यानी कि पैसा दे दिया, ठीक है। तो आपके पास पैसा आ रहा है ना बच्चों, पैसा आपका क्या होता है, असेट्स होता है। तो यहाँ पे जो आपका असेट्स है वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, यानी हम क्या करेंगे, कैश बैंक अकाउंट को यहाँ पे क्या कर देंगे बच्चों, डेबिट कर देंगे, और क्रेडिट किसको करेंगे, तो बिल्स रिसीवेबल को कर देंगे क्रेडिट, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं, क्या लिखेंगे बच्चों, कैश बैंक अकाउंट डेबिट, है ना, क्योंकि कैश तो हमारे पास आ रहा है, सिंपल सी बात है, cash bank account debit to bills receivable account, ठीक है। सीधे सीधे यहाँ पे बिल्स रिसीवेबल लिख दीजिए, बिल्स रिसीवेबल्स, ठीक है।
समझा आपको? अब देखो बच्चों यहाँ पर क्या होगा, ड्रॉवी के बुक में कैसे एंट्री आएगी, तो आप समझिए कि आप ड्रॉवी हैं, ठीक है, आप क्या कर रहे हैं, आप पेमेंट कर रहे हैं, ओके, तो आपके पास से पैसा जाएगा। अब पैसा आपका क्या होता है, असेट होता है कि नहीं होता है ना, तो जब भी आपका असेट्स क्या होगा बच्चों, डिक्रीज होगा, तो क्या करने का, क्रेडिट करने का, यानी ड्रॉवी क्या करेगा, कैश बैंक अकाउंट को क्रेडिट, ठीक है। तो देखो इसको हम लोग क्रेडिट करते हैं to cash bank account, to cash bank account. रुकिए थोड़ा इसको इधर लिखती हूँ, है ना, एक फॉर्मेट में लिखना चाहिए थोड़ा अच्छे से। देखो ऐसे टू कैश बैंक अकाउंट, फिर डेबिट किसको करेंगे, तो बिल्स पेएबल अकाउंट को डेबिट कर देंगे, सिंपल सी तो बात है, है ना, बिल्स पेएबल अकाउंट। अच्छा बिल्स पेएबल को डेबिट क्यों किया, इसके पीछे का रीज़न आपको बताती हूँ, रुकिए एक मिनट, हाँ बताती हूँ। देखो बिल्स पेएबल आपका क्या था बच्चों, लाइबिलिटी था, तो यहाँ पे जो आपका लाइबिलिटी है वो बढ़ रहा है कि घट रहा है। जब भी आप पेमेंट कर दोगे तो आपका लाइबिलिटी क्या होगा बच्चों, बोलो जल्दी से, कम हो जाएगा। नहीं, यहाँ पे आपका लाइबिलिटी क्या हो जाएगा बच्चों, अ, या कम होगा, ठीक है, कम हो गया ना, पहले आपको देना था लेकिन आप अभी दे दे रहे हो, ठीक है, तो वो कम हो गया। जब भी लाइबिलिटी कम होता है तो उसको क्या करना होता है, डेबिट। तो इसके लिए बिल्स पेएबल अकाउंट को हमने क्या कर दिया बच्चों, डेबिट कर दिया, ठीक है, क्लियर, समझ में आया। ये तो पहला कंडीशन हो गया। अब देखो बच्चों अगर इस केस में आपका बिल होता है यानी कि डिस्काउंटेड बिल, ठीक है, डिस्काउंटेड बिल क्या होता है मैंने आपको बताया था, हम लोग बैंक के पास जाते हैं, बैंक को दे देते हैं बिल, ठीक है, और हम पैसा ले लेते हैं। तो देखो बच्चों अभी इस केस में क्या होगा, डिस्काउंटेड बिल, ये जो बिल है बच्चों अभी इस केस में किसके पास रहेगा बताइए जल्दी से, क्या वो ड्रॉवर के पास रहेगा? नहीं, ड्रॉवर ने तो बैंक को दे दिया ना, मतलब वो जो बिल है ना बच्चों वो किसके पास है, बैंक के पास है, ठीक है। तो बैंक क्या करेगा, मैच्योरिटी पीरियड पे जाएगा और ड्रॉवी के पास और जाकर के पैसा कलेक्ट कर लेगा, ठीक है। तो क्या इससे मतलब, अ, देखो ये वाले ट्रांजैक्शन से इनको कोई असर पड़ेगा क्या? नहीं, ये तो पहले से ही पैसा ले चुके हैं ना, मतलब इनके बुक में कुछ भी एंट्री नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि देखो बैंक ने तो इनको पहले ही पैसा दे दिया ना, समझ में आ रहा है। अभी इनको इससे कोई मतलब नहीं, बैंक जाएगा अपना मैच्योरिटी पीरियड पे जा करके, मतलब मैच्योरिटी डेट पे जा करके पैसा कलेक्ट कर लेगा, ठीक है। तो इस केस में, इस केस में इनके बुक में कुछ भी एंट्री नहीं आएगा, ठीक है बच्चों। और इनके बुक में आएगा क्या? यस आएगा, क्योंकि ये तो पेमेंट कर रहे हैं, वो तो आएगा। तो जब भी ये पेमेंट करेंगे तो यही same entry bills payable account debit to cash bank account, ठीक है, सेम ही रहेगा। चलिए लिख देती हूँ फटाफट से, bills payable account debit to cash bank account. समझ में आया बच्चों? चलिए ये तो दूसरा वाला कंडीशन हो गया। अब देखो अगर तीसरा वाला कंडीशन रहता तो एंडोर्स्ड बिल, यानी कि बिल को ट्रांसफर कर दिया ना किसी और को, ठीक है, तो अभी इस कंडीशन में क्या होगा, बिल किसके पास है बच्चों, तो एंडोर्सी के पास है, है ना। तो ये क्या करेगा, ये जाएगा ड्यू डेट पे जाकर के पेमेंट ले लेगा। अब बताओ अगेन इसको कोई फर्क पड़ेगा क्या, ये पैसा मतलब जो एंडोर्सी है वो पैसा ले करके इनको देगा क्या, नहीं देगा। मतलब इस टाइम पे भी इनके बुक में कुछ भी एंट्री नहीं आएगी, क्योंकि इससे इनको कुछ भी फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। और इनके बुक में एंट्री आएगी, यस आएगी, क्योंकि ये तो पेमेंट कर रहे हैं। कौन सी एंट्री आएगी, same to same bills payable account debit to cash bank account, ठीक है। अब तो सिंपल सा है, चलो लिख देते हैं फटाफट से। आ, क्या बोला था मैंने, यही same bills payable account debit to cash bank account, समझ गए बच्चों, यस। अब देखो यहाँ पे एक और केस हो सकता है, ये तीन तो हमने देख लिए, एक और भी था ना बैंक फॉर कलेक्शन, ठीक है। अब सुनो, अगर आपने बिल दिया है बच्चों बैंक फॉर कलेक्शन के लिए, तो अभी इस केस में क्या होगा, तो बैंक क्या करेगी, मतलब बैंक जो है वो ड्यू डेट पे जाकर के पैसा कलेक्ट करेगी और फिर वो ड्रॉवर को दे देगी, क्योंकि हमने क्या बोला था, बैंक को पैसा कलेक्ट करके देने के लिए। समझ में आ रहा है? देखो डिस्काउंटेड वाला अलग है, ये वाला अलग है। ओके, बैंक ने पैसा कलेक्ट किया और हमको ला करके दे दिया, ठीक है। लेकिन बैंक क्या ये काम फ्री में करेगी? नहीं, यहाँ पे बैंक क्या करती है, अपने चार्जेस भी लेती है, ठीक है। तो अभी इस केस में एंट्री क्या होगी बच्चों, बहुत ही सिंपल सा है, सुनो। बैंक ने क्या किया, बैंक गई ड्रॉवी के पास, ठीक है, बैंक ने पैसा लिया, ठीक है। तो आपके बैंक अकाउंट में बच्चों क्या आएगा, पैसा आएगा ना, मतलब जो आपका बैंक बैलेंस है वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। और बैंक क्या होता है बच्चों, असेट्स होता है, यानी बैंक अकाउंट को यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यस एवरीवन, डेबिट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, देखो बैंक अकाउंट डेबिट, ओके, समझा। और फिर किसको डेबिट करेंगे, तो बैंक क्या करेगी, अपने कुछ चार्जेस भी काटेगी, ठीक है। तो जब भी बैंक क्या करेगी, अपने चार्जेस को काटेगी, तो वो हमारा एक्सपेंस होगा या फिर इनकम होगा, जल्दी से बताइए क्या होगा बच्चों, एक्सपेंस होगा, हमारे लिए तो खर्चा होगा ना, एज अ ड्रॉवर आप सोचिए तो वो खर्चा होगा। जब भी एक्सपेंसेस इंक्रीज होता है तो ये देखो एक्सपेंसेस इंक्रीज हुआ तो डेबिट करने का, यानी हम क्या करेंगे बच्चों, जो बैंक चार्जेस है ना उसको हम लोग डेबिट कर देंगे, ठीक है, सिंपल सी तो बात है। देखो बैंक अकाउंट डेबिट, फिर बैंक चार्जेस अकाउंट डेबिट, और फिर क्रेडिट किसको किया जाएगा, तो टू बैंक फॉर कलेक्शन, इसको हम लोग क्रेडिट कर देंगे। समझ में आया आपको, टू बैंक फॉर कलेक्शन, समझे। और बच्चों ड्रॉवी के बुक में कुछ एंट्री आएगी क्या? जी हाँ आएगी ना, ये तो पेमेंट कर रहे हैं, तो कौन सी एंट्री आएगी, यही same bills payable account debit to cash bank account, ठीक है, सेम टू सेम लिख दीजिए, bills payable account debit to cash bank account.
ठीक है बच्चों, समझ में आया? तो ये चार एंट्रीज थी जो आपको समझना था, जब भी आपका बिल क्या होगा, ऑनर्ड होगा तब, ठीक है। अब हम क्या देखेंगे, इसको आप लिख लो, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि जब भी आपका बिल क्या होगा बच्चों, डिसऑनर्ड होगा, यानी कि जब भी आपको ड्यू डेट पे पेमेंट नहीं मिलेगा तो उस कंडीशन में आपको क्या एंट्री करनी है। पहले आप इसको लिख लीजिए, ठीक है, अच्छे से लिखते जाओ, समझते जाओ, क्योंकि जब भी क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना तो वहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए चलो बच्चों, अभी हम लोग डिसऑनर्ड का देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ डिसऑनर्ड ऑफ बिल, ठीक है। तो जब भी आपका बिल क्या होता है बच्चों, डिसऑनर्ड, यानी ड्यू डेट पे आपको पेमेंट नहीं मिलता है, ठीक है, तो उस टाइम पे पता है क्या होता है, जो आपका बिल है ना बच्चों वो हो जाता है कैंसिल, ठीक है। तो देखो यहाँ पे पहला केस क्या हो सकता है, आप सपोज करो कि जो आपका रिटेन बिल था, यानी कि जो ड्रॉवर ने अपने पास रखा था वो क्या हो गया बच्चों, डिसऑनर्ड हो गया, यानी कि कैंसिल हो गया, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में ड्रॉवर के बुक में एंट्री क्या आनी चाहिए, तो देखो बच्चों ये बहुत ही सिंपल सा है। यहाँ पे क्या करना है ना आपको, हर बार सुनो ध्यान से, जब भी रिटेन बिल को हम लोग क्या करेंगे, मतलब डिसऑनर्ड हो जाएगा, तो क्या लिखेंगे पता है, यहाँ पे लिखेंगे, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही सिंपल है, ड्रॉवीज अकाउंट डेबिट टू, ये बिल हमने अपने पास ही रखा था ना, तो क्या लिखोगे, टू बिल्स रिसीवेबल अकाउंट, ठीक है। इसके पीछे का कारण आपको बता देती हूँ, चिंता ना करना, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट, ठीक है। कारण सुनो, देखो अभी भी ड्रॉवी हमारे लिए क्या बना हुआ है, क्योंकि उसने पेमेंट नहीं किया ना, तो अभी भी ये हमारे लिए क्या है बच्चों, डेटर है, ठीक है, डेटर है ना, तो इसके लिए इसको डेबिट करेंगे। और ये जो हमारा बिल्स रिसीवेबल है ये तो कैंसिल हो गया, मतलब आपका जो असेट्स है वो क्या हो रहा है बच्चों, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। इसके लिए हमने इसको क्या दिया बच्चों, क्रेडिट दिया, ठीक है। ये तो ड्रॉवर की बात हो गई। अभी ड्रॉवी के बुक में एंट्री क्या आएगी, तो देखो बच्चों ड्रॉवी के लिए अभी भी ये जो ड्रॉवर है ना बच्चों, ये क्या है, क्रेडिटर, क्योंकि इसने तो पेमेंट किया नहीं है ना, समझ में आ रहा है। मतलब यहाँ पर ड्रॉवी के बुक में आप क्या करोगे, ड्रॉवर को दोगे क्रेडिट, ठीक है, लिखिएगा यहाँ पे टू ड्रॉवर्स अकाउंट। तो फिर डेबिट किसको दोगे, बताती हूँ ना, रुको तो सही। यहाँ पे डेबिट हम किसको देंगे, तो जो आपका बिल्स पेबल है उसको हम लोग डेबिट दे देंगे, ठीक है, क्योंकि अभी भी वो क्या है बच्चों, लाइबिलिटी है ना, इसके लिए यहाँ पे हम लिखेंगे bills payable account debit, bills payable account debit to drawers account, ठीक है। समझ में आया आपको ये दोनों। अब देखो बच्चों, अगर आपका डिस्काउंटेड बिल क्या होता है, डिसऑनर होता है, तो इस केस में ड्रॉवर के बुक में एंट्री क्या आती है, तो देखो ये भी बहुत सिंपल है। यहाँ पे लिखने का ड्रॉवर अकाउंट डेबिट, क्योंकि देखो ड्रॉवी, ड्रॉवी आएगा, sorry, drawee's account debit, क्योंकि ये अभी भी डेटर है ना। और फिर यहाँ पे आप क्या लिखोगे, आपने क्या किया था, ये जो बिल है ना बच्चों, ये डिस्काउंटिंग के लिए दे दिया था बैंक को, है ना, किसको दिया था, बैंक को दिया था, तो यहाँ पे बैंक का नाम आएगा, क्या लिखोगे, टू बैंक अकाउंट, ठीक है। देखो जब भी बिल आपके पास रहेगा तो बिल्स रिसीवेबल लिखना, और जब आपने बिल किसको दिया है बच्चों, डिस्काउंटिंग के लिए दिया है, तो यहाँ पे बैंक लिखना है, ठीक है। और इनके बुक में एंट्री क्या आएगी बच्चों, यही same bills payable account debit to drawers account, ठीक है, सेम टू सेम लिख देते हैं हम लोग, bills payable account debit, bills payable account debit to drawers account, समझे। अब देखो बच्चों, अगर आपका एंडोर्स्ड बिल क्या होता है, डिसऑनर होता है, तो इस केस में क्या लिखने का, देखो यहाँ पे आप लिखोगे ड्रॉवीज अकाउंट डेबिट टू, हमने क्या किया था, एंडोर्सी को बिल दे दिया था ना, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, एंडोर्सी अकाउंट। समझ में आया? जब भी बैंक को दिए रहोगे तो बैंक लिखना, जब भी एंडोर्सी को दिए रहोगे तो वही लिखना, यहाँ पे लिखोगे एंडोर्सी अकाउंट, ठीक है, समझ में आया आपको। और यहाँ पर same to same bills payable account debit, bills payable account debit to drawers account, ठीक है बच्चों। अभी लास्ट वाला देख लीजिए, अगर आपने बिल को किसके लिए दिया है, बैंक फॉर कलेक्शन, तो फिर अगर वो डिसऑनर होता है तो इस केस में एंट्री क्या आती है, ये भी बहुत सिंपल है, drawees account debit, drawees account debit करना इसको। उसके बाद आप क्या लिखोगे बच्चों, टू बैंक फॉर कलेक्शन, ये बैंक फॉर कलेक्शन के लिए दिया था ना, तो यहाँ पे बैंक फॉर कलेक्शन लिखना, बस इतनी सी तो बात है। यहाँ पे लिख दीजिएगा to bank for collection account, और इनके बुक में क्या होगा, वही same to same bills payable account debit to drawers account, ठीक है। समझ में आया बच्चों आप लोगों को? यस। तो यहाँ पे ये जो डिसऑनर का केस था बच्चों, ये भी मैंने आपको बता दिया है ना, ये बहुत ही सिंपल सा है। जब भी बिल आपके पास है तो क्या लिखोगे बच्चों, टू बिल्स रिसीवेबल, और जब आपने बिल किसके लिए दिया है, डिस्काउंटिंग के लिए, तो क्या लिखोगे, बैंक अकाउंट लिखोगे। और जब भी आपने बिल को ट्रांसफर कर दिया है एंडोर्सी को, तो क्या लिखोगे बच्चों, इधर एंडोर्सी अकाउंट लिखोगे। और जब भी आपने बिल को कलेक्शन के लिए दिया है बैंक फॉर कलेक्शन, तो फिर यहाँ पे आ जाएगा बैंक फॉर कलेक्शन, ठीक है बच्चों। अभी इसके आगे और भी Journal entries हैं तो उनको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। कुछ स्पेशल केसेस होते हैं इसमें, ठीक है, नोटिंग चार्जेस वगैरह के, तो उसको मैं आप लोगों को अगले वीडियो में बताती हूँ। तब तक मैंने आपको जितना सिखाया है प्लीज़ अच्छे से रिवाइज करना, ठीक है बच्चों। कुछ भी प्रॉब्लम रहे तो मैं आप लोगों के लिए हूँ, आप मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं, ठीक है ना। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में जो आगे वाले Journal entries हैं उनके साथ, ठीक है ना बच्चों। चलो फिर चलते हैं, गुड बाय एवरीवन।